हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त। तो देखो, RPSC college lecture का हमारा सिलेबस चल रहा है बिल्कुल शानदार तरीके से, बहुत ही गजब तरीके से, ठीक है। और आप लोगों की तैयारी भी बहुत शानदार तरीके से चल रही होगी, मेरे को पूरा विश्वास है, बहुत शानदार तरीके से आप पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो देखो, हमारी चाहे तैयारी कितनी भी शानदार हो, लेकिन जब तक हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व नहीं करेंगे, जब तक हम खुद का एनालिसिस नहीं करेंगे, तब तक हमें पता नहीं चल पाता कि हमारी जो तैयारी है वो सिलेक्शन के लायक है या नहीं है, ठीक है। तो भाई लोगों, मैं टोटल पंद्रह model paper लेके आ रहा हूँ। कितने model paper? पंद्रह model paper. लेकिन ध्यान रखना, ये सारे के सारे model paper केवल पीडीएफ मिलेगी। मैं केवल ये model paper आज इस वजह से लेके आया हूँ क्योंकि आज राजस्थान ज्योग्राफी क्लास नहीं हो पा रही है कुछ कारणवश, तो मैं सोचा कि आज model paper ही सोल्व करवा दूं। तो इसलिए मैंने जो छठा नंबर का model paper है वो आज सोल्व करवाने की सोची है, ठीक है। बहुत शानदार तरीके का model paper है, बिल्कुल according to syllabus, according to new syllabus. किसके? अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस ये तैयार किया गया है model paper. पंद्रह के पंद्रह model paper. इसमें जो करंट है वो भी अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस he add किया गया है, ठीक है। पुराना करंट नहीं है, जो भी करंट है वो सारा का सारा बिल्कुल अपडेट है, एग्जाम के अकॉर्डिंग है। और आप अब जब पेपर सॉल्व करोगे तो आपको सारा का सारा सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। और यदि आप model paper खरीदना चाहते हो, आप यदि इनकी पीडीएफ लेना चाहते हो, ठीक है, तो पंद्रह के पंद्रह model paper मिल जाएंगे आपको मात्र दो सौ रुपये में। और उसके लिए आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा seven eight nine one three five zero four seven zero. ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, आप इनके ऊपर मेरे से चैट कर सकते हो, मेरे से कॉल कर सकते हो और ये model paper आप परचेज कर सकते हो। मात्र दो सौ रुपये में आपको मिलेंगे कितने? पंद्रह model paper. डायरेक्टली हम कह सकते हैं पंद्रह सौ अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। तो अब इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो, सबसे पहले राजस्थान में प्रथम निर्वाचित लोकतांत्रिक सरकार का गठन हुआ। बताओ, राजस्थान में प्रथम निर्वाचित लोकतांत्रिक सरकार का गठन हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ बावन को, दो फरवरी उन्नीस सौ बावन को, तेईस मार्च उन्नीस सौ बावन को या पंद्रह मार्च उन्नीस सौ बावन को। इस क्वेश्चन का आंसर आपको डायरेक्टली दिख रहा है, तो इसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन जो अगला क्वेश्चन रहेगा उनका आंसर आपको नहीं दिखने वाला। तो देखो, भारत में राजस्थान में प्रथम निर्वाचित लोकतांत्रिक सरकार का गठन कब हुआ था? तीन मार्च उन्नीस सौ बावन को, ठीक है। तीन मार्च उन्नीस सौ बावन को कांग्रेस के विधायक दल ने नेता टीकाराम पालीवाल, किसके? टीकाराम पालीवाल के नेतृत्व में राज्य की प्रथम चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकार का गठन किया था, ठीक है। तो दोबारा से ध्यान से सुनना इस पूरे क्वेश्चन को कि तीन मार्च उन्नीस सौ बावन की बात है, कांग्रेस के विधायक दल ने नेता टीकाराम पालीवाल के नेतृत्व में राज्य की प्रथम चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकार का गठन किया। इसकी प्रथम बैठक 29 मार्च उन्नीस सौ बावन को जयपुर के सवाई मानसिंह टाउन हॉल में संपन्न हुई। ठीक है, तो हम ये भी क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि प्रथम निर्वाचित लोकतांत्रिक सरकार का गठन हुआ उस टाइम जो प्रथम बैठक थी वो कब हुई और कहाँ पर हुई। तो प्रथम बैठक कब हुई थी? 29 मार्च उन्नीस सौ बावन को हुई थी। कहाँ पर हुई थी? जयपुर के सवाई मानसिंह टाउन हॉल में हुई थी। ठीक है, और ये जो प्रथम जो बैठक हुई थी उसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? वो थे टीकाराम पालीवाल थे। कौन? टीकाराम पालीवाल। ठीक है, अब उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मिलान का क्वेश्चन है, आपको दिख रहा होगा। चलो अब अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं एक बार बहुत प्यार से, बहुत शानदार तरीके से। देखो यहाँ पर आपको मिलाना है लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड से मिलान करना है। एक बार हम अनुच्छेदों के बारे में पढ़ लेते हैं। पॉलिटिकल साइंस के जो सर थे पवन पाराशर जी, उन्होंने बहुत शानदार तरीके से अनुच्छेद रटवा दिए या बहुत शानदार तरीके से पढ़ा दिया है। ठीक है, तो यदि आप वीडियोस देखना चाहते हो तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो पॉलिटिकल साइंस के। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अनुच्छेद एक सौ चौंसठ, एक सौ इकहत्तर, तीन सौ तैंतीस और दो सौ तेरह, इन चार अनुच्छेदों की यहाँ पर बात की गई है। अब इनकी रिलेटेड जो बातें हैं उनको भी हम पढ़ लेते हैं एक बार। <coughs> जब विधानसभा सत्र नहीं चल रहा हो तो उस समय राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। दूसरा है, राज्यपाल विधानसभा में बहुमत दल के नेता को राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त करता है। तीसरा है, राज्यपाल राज्य विधान परिषद के कुल सदस्यों में से एक बटा छह को मनोनीत करता है। चौथा है, राज्यपाल विधानसभा में एक आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि का मनोनयन करता है। ये आपके पास टोटल चार अनुच्छेद हैं, ए बी सी डी, और ये इनसे रिलेटेड चार महत्वपूर्ण बातें हैं, एक दो तीन चार। और यहाँ पर आपको इनको मिलान करना है और बताना है कि सही आंसर क्या हो सकता है। जिनको अच्छे से याद है वो तो यहीं से मिलान कर लिए होंगे, लेकिन जिनको कंफर्म याद नहीं है वो एक बार ये ऑप्शन भी देख लो कि यहाँ से कहाँ से सही हो सकता है ये question. Option A, option B, option C, option D. बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या हो सकता है। अदरवाइज मैं तो बताऊंगा इन क्वेश्चनों का आंसर। ठीक है, देखो मैं बताता हूँ कि इसमें क्वेश्चन में सही आंसर क्या होगा। देखो मैं बताता हूँ यहाँ पर सही आंसर क्या होने वाला है। ये होने वाला है यहाँ पर। देखो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ की बात की जाए तो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में क्या है, अनुच्छेद 164 की बात की जाए तो भाई साहब अनुच्छेद 164 में क्या है कि राज्यपाल विधानसभा में बहुमत दल के नेता को राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त करता है। आर्टिकल 171 के अकॉर्डिंग देखी जाए तो राज्यपाल राज्य विधानसभा सब विधान परिषद के कुल सदस्यों में से एक बटा छह सदस्यों को मनोनीत करता है। अनुच्छेद 333 के अनुसार बात की जाए तो राज्यपाल विधानसभा में एक आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि का मनोनयन करता है। और यदि आर्टिकल 213 की बात की जाए तो जब विधानसभा सत्र नहीं चल रहा हो तो उस समय राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त होती है। ठीक है, तो ये था इसका मिलान, अच्छे से आपने देख लिया होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा कि जीएसटी लागू हुआ था, बताओ राजस्थान में जीएसटी कब लागू हुआ था? अब आप सोचोगे कि सर ये 2017 का करंट कब बन गया? अरे भाई साहब ये 2017 का तो करंट था, लेकिन अब क्या है, ये पॉलिटिकल का जीके है। तो बताओ जीएसटी लागू कब हुआ था? कब हुआ था जीएसटी लागू? 1 जुलाई 2017 को। कब हुआ था? 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू हुआ था। निम्न में से प्राथमिक क्षेत्र के उद्योगों में शामिल है, बताओ कौन सा है जो प्राथमिक क्षेत्र के उद्योगों में शामिल है? बताओ यहाँ पर कृषि है, खनन एवं उत्खनन है या फिर वानिकी है। बताओ प्राथमिक क्षेत्र के उद्योगों में शामिल है कृषि, खनन एवं उत्खनन, वानिकी। बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या हो सकता है? अरे प्यारे साथियों, प्राथमिक क्षेत्र के उद्योगों में शामिल है कृषि, वानिकी, खनन और उत्खनन। जब आपने को यदि थोड़ा सा भी पता हो तो जो प्राथमिक क्रियाकलाप होते हैं उसमें कौन कौन आता है? प्राथमिक क्रियाकलापों में आता है खेती आती है, खनन का काम आता है, आखेट का काम आता है, शिकार करने का काम आता है, वानिकी का मतलब लकड़ी कटाई का काम आता है। ठीक है, बात करें हम द्वितीयक सेक्टर के काम की, जो द्वितीयक सेक्टर के काम होते हैं उसमें विनिर्माण का काम होता है, मॉडिफाई या मैन्युफैक्चर करने का काम होता है। ठीक है, जैसे फैक्ट्री वगैरह, इंडस्ट्री वगैरह आ जाती हैं। तृतीय, चतुर्थ, फिफ्थ स्तर के कामों में बिल्कुल ऑफिशियल तरीके के काम आ जाते हैं। ठीक है, तो हमें ये बातें पता होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। ठीक है, उसके बाद हम पांचवा क्वेश्चन देखते हैं कि संरचनात्मक दृष्टि से अरावली पर्वत श्रृंखला किस रचना क्रम की है? बताओ। बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये, ध्यान से सुनना। यहाँ पर आंसर आपको डायरेक्टली दिख रहा है इसका कि संरचनात्मक दृष्टि से अरावली पर्वत श्रृंखला किस रचना क्रम में है? अरावली क्रम में है, देहली क्रम में है, और मरुस्थलीय क्रम में है, या इनमें से कोई नहीं।
तो ध्यान रहे यहाँ पर सही आंसर होगा हमारा दिल्ली क्रम। ठीक है, जब मैंने खुद ने पढ़ाया था ये क्वेश्चन तो बिल्कुल अच्छे से समझा दिया मैंने, जो भारत राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में डिवाइड किया गया, चारों को मैंने फुल डिटेल से पढ़ा दिया। मैं ये बात पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि भौतिक प्रदेशों को मेरे से ज़्यादा बेस्ट तरीके से कोई नहीं पढ़ाएगा आपको, बिल्कुल फुल डिटेल से कुछ भी चीज़ नहीं छोड़ी है मैंने वहाँ पर। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं। देखो हम क्वेश्चन बंक करके पढ़ लेते हैं एक बार, जिससे आपको एनालिसिस हो जाएगा कि Model paper किस तरीके से तैयार किया गया है। अदरवाइज आपको ऐसा रहेगा कि सर ने कुछ ही सब्जेक्ट से क्वेश्चन इंक्लूड किए, नहीं, हमने ओवरऑल सभी सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, वो भी पेपर के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो राजस्थान के गठन में के विभिन्न चरण एवं तत्संबंधित स्थितियों का निम्न में से असंगत युग्म है। ठीक है, यहाँ पर आपको डायरेक्ट आंसर दिख रहा है, कोई इश्यू नहीं है इसमें। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा युग्म असंगत है, मतलब कौन सा गलत है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नौ का यदि सही आंसर देखी जाए तो यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कि भाई साहब ये जो तृतीय चरण है ये यहाँ पर सही नहीं है। तृतीय चरण कब था? 18 अप्रैल 1948 को। पहला चरण था 18 मार्च 1948 को, दूसरा चरण था 25 मार्च 1948 को, तीसरा चरण था 18 अप्रैल 1948 को और चौथा चरण था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। ये सारा सब कुछ बहुत शानदार तरीके से पढ़ा दिया गया है जब राजस्थान के बारे में पढ़ाया था राजस्थान का। ठीक है, उसके बाद हम आगे बात करते हैं, पुंगल भेड़ की नस्ल सर्वाधिक कौन से जिले में पाई जाती है। मैंने अभी बोला कि एक बार पूरे पेपर को देखेंगे हम, ठीक है, बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चन रहेंगे कि पुंगल भेड़ की नस्ल सर्वाधिक कौन से जिले में पाई जाती है, आपको बताना है। तो भाई लोगों ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, पुंगल भेड़ की नस्ल, ओ सॉरी, पुंगल भेड़ की नस्ल सर्वाधिक कौन से जिले में पाई जाती है, तो वो है बीकानेर। जो पुंगल भेड़ की नस्ल है वो सबसे ज़्यादा बीकानेर में पाई जाती है। कौन से जिले में? बीकानेर में। यदि इसके बाद हम बात करें मोरेल बांध का निर्माण किस जिले में किया गया है, तो मोरेल बांध का निर्माण किया गया है सवाई माधोपुर में। कौन से जिले में है? सवाई माधोपुर में। यदि हम इससे थोड़ा आगे चलते हैं और आगे देखें हम, ये दो क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, मेजा बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया? ये मैं बहुत डिटेल से पढ़ा दिया, मैं सारे के सारे बांध जब नदियां पढ़ाया था उस टाइम मैं कंप्लीट करवा दिया। तो मेजा बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो मेजा बांध का निर्माण किया गया भाई साहब कोठारी नदी पर। कौन सी नदी पर? कोठारी नदी पर। 2011 की जनसंख्या के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? ये हम भी हमने नहीं पढ़ा है, लेकिन ज्योग्राफी वाले सर पढ़ा रहे हैं, क्योंकि दो यूनिट मैंने पढ़ाई है, दो टॉपिक मैंने पढ़ाए हैं उसके, एक रिवर एक फिजिकल डिवीजन, बाकी का सारा सारा जो कपिल सर हैं वो पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो 2011 की जन जनसंख्या के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो इसकी बात की जाए तो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है कोटा। कौन सा है? कोटा है।
उसके बाद हम बिल्कुल इसी सीक्वेंस में आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन लेके आए हम आपके लिए कि राजस्थान में 2001 से 2011 के दौरान किस जिले की 10 की जनसंख्या प्रतिशत वृद्धि दर न्यूनतम रही? बताओ, क्वेश्चन बहुत शानदार है कि राजस्थान में 2001 से 2011 के दौरान किस जिले की 10 की जनसंख्या प्रतिवृद्धि प्रतिवृद्धि दर न्यूनतम रही? श्री गंगानगर, सीकर, टोंक और अलवर। बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या होने वाला है? तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर है श्री गंगानगर। कौन सा है? श्री गंगानगर। कौन सा है? श्री गंगानगर। उसके बाद हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करते हैं नेशनल हाईवे से रिलेटेड। मैंने दो क्वेश्चन बना दिए यहाँ पर कि राजस्थान में सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग या पुराने नंबर के अनुसार। आपको पता हो तो जो नेशनल हाईवे थे उनके नंबर बदल चुके हैं, ठीक है, तो वो भी एक बार ध्यान से पढ़ लेना। जब हम पढ़ाएंगे उस टाइम तो आपको जो बैच ज्वाइन कर रखे हैं तो उनको तो दिक्कत आने वाली है नहीं, क्योंकि वो तो हम पढ़ाएंगे जब कपिल सर पढ़ाएंगे तो उस टाइम पढ़ा देंगे वो आपको। लेकिन जो लोग बैच ज्वाइन नहीं कर रखे तो वो भी इस चीज़ को अच्छे से ध्यान रखना कि जो नेशनल हाईवे नंबर था वो बदल दिया गया है, तो नया और पुराना दोनों याद करना कि पहले कौन सा था और अब बदल कर कौन सा कर दिया गया है। तो राजस्थान में सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? पुराने नंबर के अनुसार बात की जाए तो ये होगा राष्ट्रीय राजमार्ग 15, ठीक है। उसके बाद हम आगे बात करें, अगले क्वेश्चन की ओर चलें। राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा निम्नलिखित मेलों और उत्सवों का आयोजन किया जाता है। राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा निम्नलिखित मेलों और उत्सवों का आयोजन किया जाता है। मरु उत्सव जैसलमेर, हाथी उत्सव जयपुर, ऊंट उत्सव बीकानेर, ग्रीष्म उत्सव माउंट आबू। बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? और यदि कोई भी भाई, देखो भाई साहब, पिछले पेपर की बात की जाए दो, दो, दो हज़ार सोलह में हुआ था, उसमें करंट के टोटल क्वेश्चन आए थे कितने? 31, ठीक है। तो 31 क्वेश्चन यदि करंट के आ रहे हैं तो समझो रेशियो बहुत ज़्यादा है, 31% करंट आ रहा है। हो सकता है अब की बार इतना करंट आए, इससे ज़्यादा आए, इससे कम आए, लेकिन हम एवरेज मान के चलेंगे कि करंट भी बहुत सारा आएगा। तो यदि आप 2017 का, सॉरी 2019 का, 2020 का और 2021 का, 2019, 2020 और 2021 का पूरा का पूरा करंट लेना चाहते हो बिल्कुल शेड्यूल से, बहुत सिस्टमेटिक ढंग से, और वो भी केवल RPSC college lecturer ke liye, ठीक है, तो आप करंट ले सकते हो। साथ ही साथ 2019 का, 2020 का और 2021 का ये करंट तो मिलेगा, इसी के साथ 10,000 के आसपास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वो भी बहुत शानदार, बहुत गजब, ठीक है। जो लोग सही ढंग से प्रॉपर वे में तैयारी नहीं कर पाए वो इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को पढ़ लो, कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो ये करंट प्लस ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, दस हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये आप ले सकते हो मात्र दो सौ रुपये में। उसके लिए आप कांटेक्ट करो seven eight nine one three five zero four seven zero. ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, बार बार रिपीट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद हम यदि आगे बात करें कि निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 कब लागू हुआ, बताओ भाई। अरे निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 कब लागू हुआ था? तो सैंतीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ये हुआ था 1 अप्रैल 2010 को। सुगाली माता किन की कुल देवी है? कल्चर में पढ़ा चुके हैं सर, मुकेश जी पढ़ा दिया इस कल्चर में ये कि सुगाली माता किन की कुल देवी है। तो जो सुगाली माता है वो कुल देवी है किन की? आउवा के ठाकुर परिवार की। किन की? आउवा के ठाकुर परिवार की। उसके बाद हम थोड़ा आगे बात करें अगले क्वेश्चन पर, उनचालीसवां। <coughs> करनी माता मंदिर में विचरण करने वाले चूहों को क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है भाई साहब काबा। क्या कहा जाता है? काबा कहा जाता है कि करनी माता के मंदिर में जो चूहे विचरण करते हैं उनको काबा कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत कब हुई थी? बताओ, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत कब हुई थी? अक्टूबर 2011 में, 15 अगस्त 2011 में, 2 अक्टूबर 2012 में, 15 अगस्त 2012 में। चालीसवें क्वेश्चन का सही आंसर देना है तो भाई साहब यहाँ पर सही आंसर होगा 2 अक्टूबर 2011 में। 2 अक्टूबर 2011 में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत हुई थी। रामपुरा आगुचा खान के जस्ता सांद्रण पर आधारित प्रद्रावण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? बताओ, रामपुरा आगूचा खान के जस्ता सांद्रण पर आधारित प्रद्रावण संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? गंगरार में, चंदेरिया में, गुलाबपुरा में, दरीबा में। बताओ, बहुत शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 41 का सही आंसर दो। यहां पर होगा भाई साहब चंदेरिया में। किसमें? चंदेरिया में। भाई साहब ध्यान रखना, पेपर बिल्कुल एज it is इसी तरीके का बन के आएगा, ठीक है। उसके बाद बात की जाए मुनाबाव होकर पाकिस्तान जाने वाली रेलगाड़ी का नाम है। बताओ, मुनाबाव होकर पाकिस्तान जाने वाली रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो उसका नाम है भाई साहब थार एक्सप्रेस। क्या है? थार एक्सप्रेस। जो थार एक्सप्रेस है वो मुनाबाव होकर पाकिस्तान को जाने वाली रेलगाड़ी है। और इसका मैंने देखो डिस्क्रिप्शन भी ऐड हो गया है यहाँ पर, आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी मिल रहा है कुछ कुछ क्वेश्चनों का। देखो, जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा तथा झालावाड़ से होकर गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग 10, राष्ट्रीय राजमार्ग 8, राष्ट्रीय राजमार्ग 12, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 5। तो ये है 12।
ठीक है, जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा, झालावाड़ से होकर गुजरने वाले नेशनल हाईवे संख्या नंबर 12 राज्य के, किसके? राज्य के इस राजमार्ग की लंबाई है 421 किलोमीटर। जो एन एच बारह है वो गुजरता है जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा और झालावाड़, ठीक है, और इसकी टोटल लंबाई है 421 किलोमीटर। कहाँ पर है? राज्य में। ओवरऑल नहीं बता रहा मैं, राजस्थान में इसकी लंबाई है 421 किलोमीटर। हमें राजस्थान का ही पढ़ना है, बाहर का हमें पढ़ना नहीं है क्योंकि हमारे काम आने वाला नहीं है। अगला क्वेश्चन, जाबलीपुर, जाबालीपुर, साक, साक ममबरी, श्रीमाल जैसे प्राचीन नगरों का उल्लेख किस शिलालेख में है? आमेर शिलालेख में, चिरवे शिलालेख में, बिजोलिया शिलालेख में, श्रृंगी ऋषि शिलालेख में। बताओ, बहुत शानदार क्वेश्चन है। <coughs> अरे जाबालीपुर, शाकंभरी, श्रीमाल जैसे प्राचीन नगरों का उल्लेख किस शिलालेख में है? तो वो है बिजोलिया शिलालेख में। किसमें? बिजोलिया शिलालेख में। कोट डिगी सभ्यता का संबंध रहा है, बताओ कोट डिगी सभ्यता का संबंध किससे है? हड़प्पा पूर्व की सभ्यता से, चीन की सभ्यता से, मिस्र की सभ्यता से, सुमेरिया की सभ्यता से। बताओ कोट डिगी सभ्यता का संबंध है हड़प्पा पूर्व की सभ्यता से, चीन की सभ्यता से, मिस्र की सभ्यता से, सुमेरिया की सभ्यता से। तो देखो भाई साहब, कोट डिगी सभ्यता का जो संबंध है वो है हड़प्पा पूर्व की सभ्यता से। किससे? हड़प्पा पूर्व की सभ्यता से। आगे देखो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। साबी नदी के तट पर प्राचीन राजस्थान की सभ्यता का कौन सा स्थल बसा हुआ है? हिस्ट्री का क्वेश्चन है कि साबी नदी के तट पर प्राचीन राजस्थान की सभ्यता का कौन सा स्थल बसा हुआ है? गिलुंड है, जोधपुरा है, नगरी है, बरोर है। बताओ, क्वेश्चन नंबर सत्तावन का आंसर देना है तो यहां पर होगा भाई साहब जोधपुरा। कौन सा बसा हुआ है? जोधपुरा। तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया, बताओ तराइन का जो द्वितीय युद्ध था वो किन किन के बीच में लड़ा गया था? हम्मीरदेव चौहान व सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के मध्य, राव रतन सिंह एवं अलाउद्दीन खिलजी के मध्य, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य, पृथ्वीराज एवं अलाउद्दीन खिलजी के मध्य। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन की बात की जाए तो यहाँ पर सही आंसर होगा कि तराइन का जो द्वितीय विश्व युद्ध था, जो तराइन का द्वितीय विश्व सॉरी युद्ध था, वो किस किस के बीच में लड़ा गया था? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। ठीक है, उसके बाद हम बात करें भाई साहब, राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध हुआ था। बताओ राणा सांगा व बाबर के मध्य जो निर्णायक युद्ध था वो कब हुआ था? 1525 में, 1526 में, 1527 में या 1528 में? बताओ राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध कब हुआ था? अरे भाई लोगों ये हुआ था कब? 1527 में। कब हुआ था? 1527 में।
पृथ्वीराज तृतीय किस चौहान वंश से संबंधित था? अजमेर से, सिरोही से, झालोर से या फिर नाडोल से? बताओ, पृथ्वीराज तृतीय किस चौहान वंश से संबंधित था? अरे प्यारे साथियों ठोक दो आंसर, ये था अजमेर से। किससे? अजमेर से। <coughs> उसके बाद हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो, साधु सीताराम का निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंध था? बताओ, साधु सीताराम का संबंध किस आंदोलन से था? शेखावाटी कृषक आंदोलन से, हाड़ौती कृषक आंदोलन से, बिजोलिया कृषक आंदोलन से, मेवात कृषक आंदोलन से। बताओ, साधु सीताराम का किस आंदोलन से संबंध था? तो इनका संबंध था भाई साहब बिजोलिया कृषक आंदोलन से। किससे? बिजोलिया कृषक आंदोलन से। उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराज को राजगद्दी छोड़ने बाध्य किया गया? उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराजा को राजगद्दी छोड़ने बाध्य किया गया? विजेंद्र सिंह को, जगन सिंह को, मान सिंह को और किशन सिंह को। बताओ, उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराजा को राजगद्दी छोड़ने बाध्य किया गया? विजेंद्र सिंह, जगन सिंह, मान सिंह, किशन सिंह। बताओ यहाँ से सही आंसर क्या होगा? अरे भाई यहाँ से सही आंसर होगा किशन सिंह। क्या होगा? किशन सिंह। और ध्यान रखना भाई लोगों, इन model paper में पंद्रह model paper करवाऊंगा, यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन टपकेंगे, दस हजार के आसपास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दूंगा। यदि आप ये सारी चीजें रट लोगे ना भाई साहब, गारंटी के साथ कह रहा हूं, करंट के अलावा सारे के सारे क्वेश्चन यहां से मिल जाएंगे आपको, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। ठीक है। राजस्थान के किस जिले में भाखड़ा नांगल बांध से सर्वाधिक सिंचाई होती है? अरे भाई लोगों, भाखड़ा नांगल बांध से राजस्थान में किस जिले में सर्वाधिक सिंचाई होती है? अरे चूरू, झुंझुनू, सीकर, झुंझुनू, बीकानेर, जैसलमेर, गंगानगर, हनुमानगढ़। बताओ, चूरू में, झुंझुनू में, सीकर में, झुंझुनू में, बीकानेर, जैसलमेर, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़। बताओ। अरे भाई लोगों, होता है श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में। राजस्थान के किस जिले में भाखड़ा नांगल बांध से सर्वाधिक सिंचाई होती है? वो है श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। उसके बाद इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार थे। अरे भाई लोगों, आपने सोचा भी नहीं होगा कि भाई साहब ऐसा भी क्वेश्चन टपक सकता है। अरे टपक गया क्वेश्चन कि इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार थे रूप कंवर, जय सिंह प्रथम, जय सिंह द्वितीय और कंवर सेन।
बताओ। तो यहाँ पर होगा भाई साहब कंवर सेन। कौन थे? कंवर सेन। उसके बाद हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, पिचहत्तरवां क्वेश्चन। हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? बताओ, हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? नैनू राम शर्मा, सरस्वती दास, अर्जुन लाल सेठी, माणिक्यलाल वर्मा। बताओ। अरे भाई साहब, हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? नैनू राम शर्मा की अध्यक्षता में। संयुक्त राजस्थान का राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? अरे भाई साहब, मुकेश जी ने ये बहुत शानदार तरीके से पढ़ाया था। जब राजस्थान का एकीकरण पढ़ाया था उन्होंने, तो उसमें इन्होंने बिल्कुल जड़ से समझा दिया था। तो संयुक्त राजस्थान का राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? कोटा के महाराव को, बूंदी के राव को, किशनगढ़ के महाराज को, डूंगरपुर के महारावल को। बताओ, छिहत्तरवें क्वेश्चन का सही आंसर ठोको। अरे भाई साहब, कोटा के महाराव को। अरे संयुक्त राजस्थान का राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया था? कोटा के महाराव को। राजस्थान संभाग के किस राज्य के नरेश ने सर्वप्रथम भारत में सम्मिलित पत्र पर हस्ताक्षर किए? राजस्थान संभाग के किस राज्य के नरेश ने सर्वप्रथम भारत में सम्मिलित पत्र पर हस्ताक्षर किए? अलवर, भरतपुर, जोधपुर, बीकानेर। सतहत्तरवां क्वेश्चन का सही आंसर ठोको। अरे राजस्थान संभाग के किस राज्य के नरेश ने सबसे पहले भारत में सम्मिलित पत्र पर हस्ताक्षर किए? वो था बीकानेर। कौन सा? बीकानेर। अरे मत्स्य संघ का राजस्थान में कब विलय हुआ? अरे भाई साहब, राजस्थान का मत्स्य संघ राजस्थान में कब मिला? 26 जनवरी 1948 को, 15 मई उन्नीस सौ उनचास को, 25 मार्च 1948 को, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। अरे भाई दे दो आंसर। अरे अठहत्तरवें क्वेश्चन का सही आंसर है 15 मई उन्नीस सौ उनचास को। मत्स्य संघ का राजस्थान में कब विलय हुआ? 15 मई उन्नीस सौ उनचास को। उसके बाद पाबूजी को अवतार माना जाता है राम का, भरत का, लक्ष्मण का, शत्रुघ्न का। अरे भाई साहब, मुकेश जी पढ़ा दिए ये बात भी।
बाबूजी को अवतार माना जाता है, बताओ किसका? अरे भाई साहब लक्ष्मण का। जो पाबूजी हैं उनको लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। अब हम आगे बात करते हैं, मिलान का क्वेश्चन है बहुत शानदार सा, मिलान करना है। शाही कुंड, गोप सागर, रामेलाव तालाब, पन्ना शाह तालाब, झुंझुनू करौली, डूंगरपुर सोजत, अलवर, इनको मिलान करना है। क्वेश्चन नंबर है हमारा 89। 89वें क्वेश्चन को मिला दो भाई लोगों, मिला दो जल्दी जल्दी, वरना मैं तो मिलाने वाला हूँ ही। तो 89 में सही आंसर क्या होगा मैं बताता हूँ भाई साहब। अरे 89 में सही आंसर होगा शाही कुंड करौली में है, गोपसागर डूंगरपुर में है, राम रामेलावा तालाब सोजत में है और पन्ना सागर तालाब झुंझुनू में है। अरे शाही कुंड करौली में है, गोपसागर डूंगरपुर में है, रामेलाव तालाब सोजत में है, पन्ना शाह तालाब झुंझुनू में है। उसके बाद लालगढ़ महल कहाँ स्थित है? अरे बाड़मेर में, सिरोही में, बीकानेर में या झालोर में? बताओ लालगढ़ महल कहाँ पर है? अरे लालगढ़ महल कहाँ पर है? अरे बता दो, ये है बीकानेर में। कहाँ पर? बीकानेर में। उसके बाद मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? अरे मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? जय सिंह ने, महाराणा कुंभा ने, अजित सिंह ने या राव जोधा ने? तो बता दो भाई लोगों कि मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो वो था राव जोधा। कौन? राव जोधा। अरे आगे देखो अगला क्वेश्चन, भगवान शिव को समर्पित सिवाड़ के मेले का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? अरे भगवान शिव को समर्पित सिवाड़ के मेले का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? अरे वो होता है भाई साहब सवाई माधोपुर में। किसमें? सवाई माधोपुर में। किसमें? सवाई माधोपुर में। अरे आगे देखो, कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है? बताओ कौन सा मेला है जो वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है? करणी माता का मेला, बाण गंगा का मेला, केला देवी और श्री महावीर जी का मेला। बताओ कौन सा मेला है जो साल में दो बार आयोजित किया जाता है? करणी माता का मेला है, बाण गंगा का मेला है, श्री महावीर जी का मेला है या केला देवी का है? अरे भाई लोगों, करणी माता का मेला साल में दो बार भरता है। कहाँ, कब भरता है? साल में दो बार भरता है। किसका मेला? करणी माता का मेला। अरे विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गाली गीतों को कहा जाता है।
भाई लोगों बता दो कि विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गाली गीतों को कहा जाता है सूपना, सिठने, जच्चा, पावना। और ध्यान दो, आप सोच रहे होंगे कि सर करंट के क्वेश्चन तो दिए नहीं। अरे भाई साहब मैं एक ही लाइन सॉल्व करवा रहा हूँ, करंट के क्वेश्चन इस साइड में फंसे पड़े हुए होंगे, होंगे क्या है ही, इस साइड में है करंट के क्वेश्चन। टेंशन मत लो, क्वेश्चन कोई नहीं छोड़ूंगा, पूरा पेपर के अकॉर्डिंग पेपर तैयार किया है मैंने। तो विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों को क्या कहा जाता है? अरे भाई साहब विवाह में गाए जाने वाले गीतों को क्या कहा जाता है? सीठने। क्या सीठने? क्या सीठने। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? अरे प्रतिशत, प्रतिशत मरुस्थल क्षेत्र राजस्थान, प्रतिशत जनसंख्या राजस्थान। बताओ, प्रतिशत मरुस्थल क्षेत्र राजस्थान और प्रतिशत जनसंख्या राजस्थान। चालीस पचास, चालीस पचपन, साठ पचास, साठ पैंतालीस, चालीस पचास। बताओ निन्यानवे में सही आंसर क्या होगा? अरे प्रतिशत राजस्थान क्षेत्र, अरे मरुस्थलीय क्षेत्र है जो राजस्थान के साठ परसेंट क्षेत्र पर फैला हुआ है, जहां पर राजस्थान की चालीस परसेंट जनसंख्या निवास करती है। अरे राजस्थान के कुल क्षेत्रफल के साठ परसेंट भाग पर डेजर्ट फैला हुआ है, मरुस्थल फैला हुआ है, और उस मरुस्थलीय क्षेत्र में राजस्थान की चालीस परसेंट जनसंख्या निवास करती है। अगला, राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? उत्तर पूर्व में, दक्षिण पूर्व में, पूर्व पश्चिम में या उत्तर दक्षिण में? बताओ राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, पूर्व पश्चिम या उत्तर दक्षिण? बता दो भाई लोगों, बता दो। तो यहाँ पर आंसर होगा बी, दक्षिण पूर्व में। किसमें? दक्षिण पूर्व में। अब यहाँ पर आपने देख लिया होगा सभी यूनिटों से क्वेश्चन आ चुके हैं, एक दो यहाँ पर भी करंट के क्वेश्चन आ चुके हैं, बाकी करंट के क्वेश्चन इस वाले कॉलम में रह गए होंगे। ठीक है, तो टेंशन मतलब पेपर बिल्कुल एज it is उसी तरीके से तैयार है जिस तरीके से पेपर आता है। ठीक है, तो आप पेपर model paper ले सकते हो, पंद्रह model paper मात्र दो सौ रुपये में, और इसके अलावा दस हजार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, साथ ही साथ क्या कंप्लीट करंट मात्र दो सौ रुपये में। ठीक है, और यदि आप दोनों लेते हो तो मात्र तीन सौ रुपये में। और यदि आप जीएस की पीडीएफ <coughs> यदि आप Rajasthan geography, Rajasthan history, Rajasthan political, Rajasthan economics, Rajasthan culture, इनकी पीडीएफ लेना चाहते हो, इनके वीडियो लेना चाहते हो केवल लेक्चरर के लिए, केवल कॉलेज लेक्चरर के लिए, तो मात्र दो सौ रुपये में। यदि आप तीनों चीज़ लेना चाहते हो तो मात्र पाँच सौ रुपये में। और लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, बात कर लो अजय सर से अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर पर कि सर जी हमें बैच खरीदना है।
ठीक है, अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks, bye.